हम खाटू शाम के तुमको भगतों कथा सुनाते हैं हम शाम के तुमको भगतों कथा सुनाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीस के दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू के सरकार करमगतों का उद्धार ये खाटू की सरकार करमगतों का उद्धार भारत वर्स में एक प्रदेश है भकतों राजस्था सीकर जिले में बना हुआ है इनका पावन्धा दूर दूर से भकत यहां दर्सन को आते हैं मुहमागी सब अपनी मुरादे इनसे पाते हैं शाम धड़ी कहता कोई इनको तीन बाण धारी स्री किष्ण जी के ही यह कहलाते हैं ओतारी क्यूंकिन होने सिरी कृष्ण को सेच का दान दिया खुद भगवान ने इनको तो है ये वरदान दिया शाम के नाम से इसलिए ये पूजे जाते हैं सिपावन कथा सुनाते हैं शीशिक दाने खाटू वाले शाम कहते हैं, हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उत्धार खाटू शाम की यूंतों वगतों कथा बड़ी प्राची धर्म युद्ध हुआ कुरू छेत्र में है पांडों काली भीम हिडिम बादोनों ने आपस में व्याह रचाया वीर घटोत कच नाम का पुत्र फिर तो नहोने पाया वीर घटोत कच की ही बन कर आए ये संता मात पिता ने सुभ मुहूरत में दिया बरबरिक ना बरबरिक भी अपने पिता सम हुए बड़े बलवा करके कठिन तप देवी मा से तीन लिये है बाद ऐसे बार जुलक्ष भेद वापिस आ जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिसक दानी खाटू वाले स्याम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार तरभगतों का उठां ये खाटू की सरकार तरभगतों का उठां कोरों पांडों की सेना जब सामने आन खड़ी देखूंगा युध बरबरीक की इच्छा बड़ी हुई युद्ध देखने की मंसा से वो है चले आए अपने तुनीर में तीन बाड़ भी संग में वो लाए कृष्णा जी ने देखा कौन योधा आया है ना कोई से ना तीन बाड़ बस साथ मिलाया है कृष्णा जी फिर उस योधा का भेद जानने आये वीर पुरुस तुम कौन हो मुझको इतना दियो बताए अपना पर चैबर बरिक फिर उन्हें बताते हैं पावन कथा सुनाते हैं चीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरका तर्भगतों का उद्धा ये खाटू की सरका तर्भगतों का उद्धा कहने लग वैसे तो मैं ये युद्ध देखने आया पड़े जरूरत ही सीलिये संग तीन बाड मैं लाया कृष्णा जी लग पूछन किसका साथ निभाओगे तीन बाड से युद्ध भला कैसे करपाओगे बर बरिक कहिन बाडों पर करना ना संका एक बाड से भेदू लक्षे तुम कह दो जिनका एक पीपल के पास में फिर तो कृष्णा जी आये बोले के इसके पत्तों को भेदिक दो दिखलाए एक पत्ता वो अपने पाओं तले दबाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उन्धा बर बर एक ने छोड़ा बार फिर जप करके एक मन्तर पाओं वाले शाम कृष्णा आए लिए रोले ये खाटू की सरकार कर भगतों का उन्धा बर बर एक ने छोड़ा बाड फिर जप करके एक मंतर क्रिष्णा जी के पाओं में जैसे ही बाड आया बर बरीक ने क्रिष्णा जी को फिर है चेताया है ब्रामण तु इस पत्ते से लोब पाओं हटा बर बरीक के बाड ने तु पत्ता भी भेद दिया क्रिष्णा जी बोले युद्धा हो आप तो बड़े महार मैं हू निर्धन ब्रामण कुछ मुझे को दे दो तुम दान दान शीश का बर बर एक सफिर वो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीश के दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खातू की सरकार करभगतों का उत्दाद ये खातू की सरकार करभगतों का उत्दाद अपना असली रूप है फिर तो किष्मा जी ने दिखाया लेकिन अब तो बरबरी कभी वचनों में घिर आया बोले दान शीश का भगवन मैं तो करतूंगा लेकिन इच्छा है मेरी युध पूरा देखूंगा अपने वचन को बरबरीक ने पूरा फिर तो किया फागुन सुकले द्वा दसी को सीस कदान दिया क्रिश्ना जी ने खुस होकर फिर दिया उन्हें वरदान मेरे नाम से होगा पूजन अमर रहे तिरा नाउ शीसक दानी इसलिए तो ये कहलाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीसक दानी खाटू वाले शाम कहते हैं अम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर्मगतों का हुझा ये खाटू की सरकार कर्मगतों का हुझा किन्तू महभारत का युद्ध था उसने देखना चाहा उचेय स्थान पे कृष्णा जी ने उनका सीस बढ़ाया फिर तो दोनों से नाओं में युद्ध हुआ भारी रहा देखता बरबरीक सबको बारी बारी अठारा दिनों तक कुरुक छेत्र में युद्ध है गोर हुआ हुई अधर्मक विजय धर्मका फिर से जीत हुआ विजय हुए है पंड़ों वो तो जीत का जशन मनाए बरबर क्या देखा तुमने फिर तो पूछने आए देख क्रिशना जी को बरबरिक फिर मुसकाते हैं पावन कथा सुनाते हैं सिशक दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू के सरकार कर भगतों का उतार ये खाटू के सरकार कर भगतों का उतार कहें युद्ष्टिर ये युद्ध तो है मैंने जित वाया भीम कहें मेरी गदा के आगे कोई टिक ना पाया अरजुन बोले कौन भला है मुझे साधन धारी नकुल सहतेव करें बढाई खुद की बारी-बारी सुनकर बोले बरबरिक मैंने सब देखा है करते हो अभिमान जो खुद पर वो सब मिथ्या है इस युद्ध में बस कृष्णा जी का चला सुदर संचक्र काली रूप में द्रोपदी को देखा मैंने भरते खपर इतना सुनकर पंडो सारे चुप हो जाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर भगतों का उतार हुआ अहम पंडवों को बरबरीक ने मीटाया कृष्णा जी ने खुश होकर अपनाय उतार बताया नीले घोडे पर सवार होकर ये आये थे नीले घोडे वाले ये इसलिए कहाए थे बोले कृष्णा कल युग में होगा तेरा वा अपने भगतों के सब दुख पल में कर दो गिना खाटू नगरी में होगा बना पावन तेरा अधा मेरे नाम से भक्त तुम्हें बोलेंगे खाटू शाम इसलिए मेरे बाबा खाटू शाम कहाते हैं पावन कथा सुनाते हैं शीशिक दानी खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरकार कर्मगतों का उद्धा आज भिदर सन को लगती भगतों की भीड अपार मनों काम ना पूरण करते खाटू की सरकार शाम धड़ी अपने भगतों में खुसिया रहे है बार ये चाहे तो निर्धन के भी लग जाते है ठार हंस राजर लहन तेरे दर पे सीश जुकाता है डीयस पाल बड़ी स्रत्दा से महिमा तेरी गाता है फाज सुरेस को हे बाबा देना इतना वर्दा करता रहू गुड़ गाने सदा बस इतना हो जाए ग्या मूरक ग्यानी बन जाए गर आप जो चाहते हैं पावन कथा सुनाते हैं शिसक दाने खाटू वाले शाम कहाते हैं हम कथा सुनाते हैं ये खाटू की सरका कर भगतों का उठा ये खाटू की सरका कर भगतों का उठा कर थाटू कर बस जाटू सबनाते हूं